प्रिय छात्रों, अगर आपने अभी तक Everest coaching centre यूट्यूब channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बगल की बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा और आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।
छात्रों तो अभी का मेरा एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। क्या है कि क्लास टेन का ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक आता है, Thels pramey। Thels pramey जो कि geometry के अंदर आते हैं, यानी कि geometry यानी कि ज्यामिति जब भी चैप्टर हम पढ़ते हैं तो उसका एक महत्वपूर्ण आ जाता है कि क्या, यानी कि Thels pramey और Thels pramey का विलोम, इससे रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। और यह यानी कि Thels pramey और Thels pramey का विलोम, इस सब में से यानी कि दो चार पाँच ऐसे प्रमेय गिने चुने होते हैं जिसमें से एक प्रमेय हमेशा हर एक साल bihar board के क्लास टेन में दिया जाता है और यह जानना बहुत ही ज़रूरी है और इससे रिलेटेड भी बहुत सारे सवाल दिए जाते हैं। तो चलिए जानते हैं कि यानी कि इसको कैसे हम सॉल्व करें, यानी कि Thels pramey को कैसे सॉल्व करें। क्या है मेरा इसका कथन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रखता है, यानी कि यह कथन आपको याद होना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसका कथन क्या है चलिए पढ़ते हैं। यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर एक रेखा खींची जाए तो अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती है। यानी कि यह क्या कह रहा है, यानी कि मेरा कथन क्या कह रहा है कि यदि किसी त्रिभुज यानी कि कोई भी त्रिभुज हमको मानने के लिए कह रहा है, जो कि हम यहाँ पे मान रहे हैं क्या त्रिभुज यहाँ पे हम बना रहे हैं, मेरा क्या हो गया, यह त्रिभुज हो गया। यह त्रिभुज देखने से हम नहीं कह सकते हैं कि यह समबाहु है या विषमबाहु है या समद्विबाहु है या समकोण त्रिभुज है। तो चलिए इसका हम नाम दे देते हैं। क्या कोई त्रिभुज का कोई ना कोई नाम होता है, हर एक चीज का कोई ना कोई नाम होता है, ए बी सी। यानी कि यह हम क्या त्रिभुज को माने हैं, यानी कि यह क्या कहा है, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर, यानी कि यह भुजा क्या है मेरा एक बीसी भुजा है, यानी कि एक भुजा के समानांतर एक रेखा खींची जाए तो, यानी कि इसके समानांतर कह रहा है मेरा एक रेखा खींची जाए, यानी कि बीसी भुजा के समानांतर एक रेखा खींचने के लिए कह रहा है। कह रहा है इस रेखा का भी हम कुछ ना कुछ नाम दे देते हैं, इसका नाम हम क्या देते हैं, डी और ई। क्या इसका नाम दिए हैं, डी और ई। तो क्या कहा, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा एक भुजा के समानांतर एक रेखा खींची जाए तो अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। तो क्या कहा है कि अन्य दो भुजाएं यानी कि अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। तो इसको देखिए कि क्या करते हैं, यानी कि हमको अब करना क्या है, यानी कि ये प्रतिज्ञा, इसमें हम हमको क्या करना है, प्रतिज्ञा क्या है, यानी कि प्रतिज्ञा यानी कि हमको इसमें किए क्या है। तो इसमें हमको जो सवाल में दिया हुआ है क्या कि यदि एक किसी त्रिभुज की, त्रिभुज क्या माने हैं कि यहाँ पर हम लिख देते हैं कि मान लिया कि ए बी सी एक त्रिभुज है, लंबा हो जाएगा इसलिए हम शॉर्ट में क्या लिखे हैं, ए बी सी एक त्रिभुज है जिसके बी सी भुजा के समानांतर एक रेखा डी ई खींचा गया। अब इसमें क्या दिया हुआ है, यानी कि हम क्या लिखे हैं, मान लिया कि ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें के बी सी भुजा के समानांतर एक रेखा डी ई खींचा गया जो क्रमशः, यानी कि क्रमशः कहने का मतलब यानी कि किस किस बिंदु पर स्थित है। पहले डी का नाम लिखे हैं इसलिए डी किस भुजा पर है, ए बी और उसके बाद क्या है, ई का नाम लिखे हैं, तो ए बी और ई ए सी पर स्थित है जो क्रमशः ए बी और ए सी पर स्थित है। यानी कि हम क्या कहें कि क्रमशः जब भी दिया रहे तो इसका मतलब समझना है कि पहले वाले का सबसे पहले दिया है और बाद वाले का क्या दिया है, बाद में दिया है। तो क्रमशः यानी कि पहले क्या, क्या किसका दिया हुआ है, ए बी का, और बाद में क्या दिया हुआ है, ए सी का। यानी कि मान लिया कि ए बी सी एक त्रिभुज है जिसके बी सी भुजा के समानांतर डी ई रेखा खींचा गया जो क्रमशः ए बी और ए सी पर स्थित है। अब इसमें हमको क्या करना है कि यानी कि सिद्ध करना है, यानी कि क्या सिद्ध करना है, सो देखिए सिद्ध हमको इसमें यही करना है कि ए डी बटा बी डी बराबर ए ई बटा ई सी हो गया, यही हमको सिद्ध करना है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यानी कि रचना करेंगे। रचना में कुछ पॉइंट्स लिखने होते हैं, वो चलिए हम लिखते हैं। यानी कि रचना में क्या हमको कुछ अपना से पॉइंट्स बनाना होता है, क्योंकि किसी भी त्रिभुज को जब हम सिद्ध करने चलते हैं वो तो अपनी क्राइटेरिया यानी कि अपनी माइंडसेट से हम यानी कि सिद्ध करते हैं। तो रचना हमको क्या करना है कि यानी कि डी से कोई भी त्रिभुज का हमको जब भी यानी कि यानी कि क्षेत्रफल निकालना रहता है तो हम इसका क्या करते हैं, ऊंचाई निकालते हैं। तो ऊंचाई क्या हम निकालेंगे, यानी कि हमको त्रिभुज ए डी ई का ऊंचाई अभी पता करना है, तो ए डी ई का ऊंचाई अभी हम क्या पता करेंगे, यानी कि ए मेरा ऊंचाई अभी हम यहाँ पे निकालेंगे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, डी से डी एम लंब, क्या हम किए हैं, डी से डी एम लंब, लंब का ये साइन होता है, यानी कि लंब का ये चिन्ह होता है, या शॉर्ट यानी कि क्वेश्चन में हम लिख भी देते हैं कि आई डी से डी एम लंब क्या चीज़ पे डाले हैं, यानी कि ये पूरा भुजा का नाम लिखेंगे, क्या चीज़ पे, ए सी पर डाला, तो हम लिखेंगे डी से डी एम लंब ए सी पर डाला। कभी भी हम पूरा भुजा का नाम लिखेंगे। और यानी कि जब इसका, जब इसको लंब डालें तो क्या हुआ, इससे डी से डी एम लंब यानी कि इसका ये ऊंचाई निकल गया, तो यानी कि इस त्रिभुज यानी इस साइड से भी तो इसका ऊंचाई चाहिए ना हमको, तो क्या लिखेंगे यहाँ, यानी कि ई से भी एक लंब डाल दिए, ई से क्या लंब डाले, ई से ई एन लंब क्या चीज पे डाले, ए बी पर। इस बात को भी हम यहाँ पर लिख देंगे, क्या लिखेंगे, और ई से ई एन लंब, लंब का ये साइन दे दिए हैं, आप जान जाइएगा, ई एन लंब क्या चीज पे डाला, ए बी पर डाला। और उसके बाद क्या करेंगे, क्या करेंगे, यानी कि बी को ई से मिला देंगे, बी को ई से मिला देंगे और डी को सी से मिला देंगे। इस बात को यहाँ पे हम नोट कर देंगे, क्या किए हैं, बी को ई से मिला दे तथा सी को डी से मिला, डी से हो गया, यानी कि बी को, बी को ई से मिला दिए और सी को डी से मिला दिए। तो अब हम क्या कर रहे हैं, यानी कि उत्पत्ति, इससे हमको क्या उत्पन्न हो रहा है, क्या, अब हमको क्या निकालना है कि त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल क्या होता है, यानी कि कोई भी त्रिभुज का हम क्षेत्रफल निकालते हैं तो क्या होता है कि त्रिभुज, यहाँ पे हम लिखेंगे त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई। तो एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई क्या हो जाएगा, एक बटा दो गुने आधार मेरा क्या है, यानी कि आधार हम किसको माने हैं, ए डी को अभी हम मान लेते हैं। इस त्रिभुज में ए डी ई यानी कि त्रिभुज ए डी ई में आधार हम किसको मानते हैं, ए और डी को आधार मान लेते हैं। जब भी हम ए डी को आधार मानेंगे तो मेरा क्या ऊंचाई कौन हो जाएगा, ई एन। कभी भी त्रिभुज का ये तीनों जो साइड होता है, ये तीनों क्या होता है, मेरा त्रिभुज का भुजा होता है। और जो सीधे सीधे यानी कि जो सीधा सीधा लंब यानी कि परपेंडिकुलर लंब पड़ता है उसको हम क्या कहते हैं, ऊंचाई कहते हैं। तो इसको ऊंचाई मेरा क्या हो जाएगा, आधार जब हम एडी मानेंगे तो एक बटा दो गुने एडी गुने ऊंचाई मेरा क्या हो जाएगा, ई एन जी, यानी कि जो सीधी रेखा हमारे त्रिभुज के ऊपर गुजरता है, जो सीधी रेखा गुजरता है उसको हम क्या कहते हैं, ऊंचाई कहते हैं। तो क्या हो जाएगा, एडी गुने ई एन हो गया। और फिर क्या होगा, अब जब मेरा यह त्रिभुज में ए हो गया, इसका जब हम निकाल लिए तो इसके ठीक विपरीत यानी कि इसका निकालेंगे, क्या हो जाएगा, त्रिभुज बी डी ई में, यानी कि त्रिभुज बी डी ई में। फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे, त्रिभुज बी डी ई का क्षेत्रफल, त्रिभुज बी डी ई का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल हमेशा यही रहेगा, एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई, एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई में फिर मेरा क्या हो जाएगा, एक बटा दो। और फिर इसका आधार हम क्या मानेंगे, इसका आधार जब हम बी डी को मानेंगे यानी कि इसका आधार जब हम बी डी को मानेंगे तो क्या हो जाएगा, एक बटा दो गुने बी डी। और ऊंचाई फिर इस त्रिभुज का क्या मानेंगे, यानी कि जब भी जब हम इसका आधार हम ए मान रहे होते हैं तो हमको तिरछा वाला है, यानी कि जब भी त्रिभुज जैसे कि ए हो गया कि ए कोई त्रिभुज है जिसमें मान लेते हैं कि ए बी सी यहाँ पे है, ए बी सी है, तो इसका जब भी हम आधार जब हम ए बी को मानेंगे तो इसका ऊंचाई मेरा क्या हो जाएगा, ऊंचाई ठीक इसके यानी कि इसका जो भी लंब यानी कि यहाँ पे बनेगा उसके ठीक सामने का कोण होगा, सामने का कोण यानी कि जब मेरा जब कोई भी इस सवाल को जब हम हल करेंगे तो इसका आधार हम यहीं तक मानेंगे, यानी कि आधार हम ए बी को ही सिर्फ मानेंगे, लेकिन ऊंचाई हम किसको मानेंगे, यानी कि इस वाले सेंटर को मानेंगे। यहाँ पर कोई भी सेंटर हम ओ दे देते हैं तो इस ऊंचाई हम इसको क्या मानेंगे, ओ सी को इसका ऊंचाई मानेंगे। और नहीं और क्या हो सकता है, नहीं तो इसके बीच में यदि इस वाले सेंटर को आधार मानेंगे तो इसको ठीक सामने वाले को हम क्या करेंगे, ऊंचाई मान देंगे। ठीक है, तो इसका ऊंचाई हम क्या मानेंगे, इसके ठीक सामने यानी कि ई के ठीक सामने वाले क्या हो जाएगा, ई एन को हम ऊंचाई मान लेते हैं। क्या हो जाएगा, ए बी डी गुने ई एन क्या हो जाएगा, यानी कि त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल और त्रिभुज बी डी का, ये दोनों का क्षेत्रफल निकल गया। तो ये दोनों का यानी कि त्रिभुज का क्षेत्रफल लिखने के लिए हम यहाँ पर लिख देते हैं एरिया, त्रिभुज का क्षेत्रफल का ये हमको शॉर्टकट में यानी कि इसका नाम हो गया एरिया ऑफ ट्रायंगल, यानी कि area of triangle A D E बट्टे area of triangle B D E क्या हो जाएगा ये, इसको हम यानी कि इतना लंबा नाम नहीं लिख करके इसका हम शॉर्ट नाम लिखे हैं, area of triangle A D E बटे area of triangle B D E, यानी कि त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज बी डी ई का क्षेत्रफल, यानी कि दोनों का क्षेत्रफल यानी कि दोनों एक दूसरे के विपरीत है, इसलिए हम क्या किया ये दोनों को बटे कर दिए हैं। इसका क्षेत्रफल क्या आया मेरा एक बटा दो गुने ए डी गुने ई एन, तो यहाँ पे हम लिख देंगे एक बटा दो गुने ए डी गुने ई एन बटे मेरा मेरा क्या हो जाएगा, एक बटा दो गुने बी डी गुने ई एन, एक बटा दो गुने बी डी गुने ई एन। मेरा क्या हो जाएगा, ई एन से ई एन कट गया, एक बटा दो से एक बटा दो कट गया, फिर मेरा क्या इसका आंसर आ जाएगा, एक बटा ए डी बटा बी डी। और, और ये मेरा क्या हो गया, समीकरण एक हो गया, और ये मेरा क्या हो गया, समीकरण एक हो गया। और इससे ए डी बटा बी डी आ जाने के बाद हम क्या करेंगे, यानी कि हमको सिद्ध क्या करना है, ए डी बटा बी डी बराबर ए ई बटा ई सी। तो फिर हम क्या करेंगे, त्रिभुज ए डी ई ही मानेंगे, लेकिन इसका आधार हम क्या मानेंगे, ए ई, क्योंकि हमको सिद्ध करना है ए ई बटा ई सी भी। तो फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे, त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल हमेशा वही होगा, एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई। तो आधार हम इसको में क्या माने हैं, ए ई। आधार हम किसको माने हैं, ए ई। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, ए ई गुना ऊंचाई क्या हो जाएगा, जब इसका जब हम इस पे आधार जब इसका ए माने हैं तो इसका मेरा ऊंचाई क्या हो जाएगा, डी से डी एम लंब जो डाले हैं, यानी कि डी एम, मेरा डी एम क्या हो जाएगा, ऊंचाई हो जाएगा। डी से डी एम वाला मेरा क्या हो जाएगा, ऊंचाई हो जाएगा। कभी भी जिसके आधार के ऊपर जो परपेंडिकुलर ड्रॉ होता है, यानी कि जो लंब डलाता है, उसको क्या करेंगे हम, उसको ऊंचाई मानते हैं। तो क्या हो जाएगा, ए ई गुने डी एम। फिर क्या हो जाएगा, त्रिभुज किसका क्षेत्रफल, ई डी सी का क्षेत्रफल, यानी कि ई डी सी का क्षेत्रफल। फिर क्या हो जाएगा, त्रिभुज ई डी सी का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, एक बटा दो गुने ए ई, इसको हम माने हैं, इसका मेरा क्या हो जाएगा, इसका ई सी मानना पड़ेगा, यानी कि क्योंकि हमको सिद्ध करना है ए ई बटा ई सी, इसलिए हम क्या इसका आधार हम क्या मानेंगे, ई सी। जब ई सी इसका आधार मानेंगे तो फिर क्या है, पिछल के इस, इस, इस वाले त्रिभुज में कैसे हम के, क्या किए हैं, यानी कि इसका जो भी लंब यानी कि मेरा परपेंडिकुलर ड्रॉ हो रहा था क्या है, यानी कि ई एन ड्रॉ हो रहा था, इसमें भी उसी प्रकार इसका परपेंडिकुलर मेरा सीधा सीधा इस पे ड्रॉ नहीं हो पाएगा, इसलिए हम क्या करेंगे, यानी कि इसका परपेंडिकुलर ए सीधा सीधा ड्रॉ हो जाएगा, इसलिए इसका ऊंचाई मेरा क्या हो जाएगा, डी एम हो जाएगा, और इसका आधार क्या माने, ई सी। तो इसका क्या हो जाएगा, वन बटा दो गुने ई सी, ई सी यानी कि आधार ई सी हो जाएगा, और फिर इसका ऊंचाई क्या हो जाएगा, डी एम, वन बटा दो गुने ई सी गुने ई सी गुने डी एम। और फिर इसको क्या करेंगे, यानी कि दोनों एक दूसरे का समानुपाती है, यानी कि ये दोनों एक दूसरे के विपरीत है, इसलिए इसको भी हम बटा कर देंगे। और फिर क्या लिखेंगे, area of triangle A D E बटे area of triangle E D C. Triangle माने त्रिभुज होता है, आप लोग कंफ्यूजन में मत जाइएगा। एक बटा दो गुने ए ई गुने डी एम बटा एक बटा दो गुने ई सी गुने डी एम। डी एम से डी एम मेरा क्या हो गया, कट गया। एक बटा दो से एक बटा दो कट गया और मेरा क्या आया, ए ई बटा ई सी। मेरा क्या आ गया, ए ई बटा ई सी। और जब हम यानी कि जब मेरा आ गया तो इसको क्या हम नाम देंगे, समीकरण दो। और हमको सिद्ध क्या करना है, यानी कि ज़्यादा हमको सिद्ध, इससे हमको ज़्यादा बड़ा टॉपिक को नहीं बनाना है, यानी कि बीच में कंफ्यूजन भी होने लगता है। इसलिए क्या हम यहाँ पे लिखेंगे, क्योंकि बी सी समानांतर क्या है, डी ई का, बी सी समानांतर है क्या, डी ई का, और त्रिभुज, इसीलिए क्योंकि बी सी समानांतर है डी सी का, इसीलिए क्या हो जाएगा, त्रिभुज बी डी ई का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा त्रिभुज डी ई सी का, ई डी सी का क्षेत्रफल, ई डी सी का क्षेत्रफल। और ये दोनों का क्षेत्रफल क्योंकि क्यों बराबर होगा, क्योंकि ये दोनों समान आधार पर है, यानी कि ये दोनों एक ही आधार पे हैं। ये कैसे एक ही आधार पर है सो देखिए, यानी कि इसका एक आधार हुआ और यानी कि जब इसका एक आधार मानेंगे तो क्या, यानी कि इस त्रिभुज का जो भी, यानी कि इस ये मेरा क्या ऐसे बना हुआ है, ये मेरा ऐसे से दो त्रिभुज बना हुआ है, क्या ए और एक ए, यानी कि इसको हम क्या नाम दिए हुए हैं, D B sorry D E B इसका दिए हुए और इसका क्या दिए हुए हैं, सी दिए हुए हैं। तो क्या यानी कि इसका जब हम, जब भी हम यदि ए आधार मानेंगे तो क्या होगा, यानी कि ये मेरा, ये मेरा यानी कि क्या हो गया, ये मेरा यहाँ से क्या गिरेगा, यहाँ से यहाँ पर क्या जाएगा, यहाँ पर कर्ण जाएगा, यानी कि ऊंचाई जाएगा, और इसका क्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ पर मेरा ऊंचाई जाएगा, यानी कि दोनों का समान ऊंचाई गया है, इसलिए मेरा क्या हो जाएगा, दोनों का क्षेत्रफल बराबर ही जाएगा और ये दोनों का आधार भी बराबर ही है, इसलिए दोनों का आधार एक ही आधार पर स्थित है और ये दोनों का क्षेत्रफल बराबर हो गया, इसीलिए मेरा क्या हो जाएगा ए, यानी कि इसको हम क्या मान लेंगे, इसको हम थर्ड नंबर समीकरण मान लेंगे और यहाँ पर लिखेंगे सब, सॉरी आपको थोड़ा देखने में तकलीफ हुआ होगा, क्या यहाँ पर हम मानेंगे मानेंगे कि समीकरण एक, दो तथा तीन से, एक दो तथा तीन से क्या हो गया कि यानी कि ए डी बटा बी डी बराबर ए ई बटा ई सी, मेरा क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया, यानी कि सिद्ध हो गया। और आगे सभी प्रमेय को हम जो भी इम्पोर्टेंट प्रमेय है क्लास टेन के लिए उस सभी प्रमेय को हम यहाँ पर क्या करेंगे, यानी कि सिद्ध करेंगे। आप इस वीडियो में बने रहिएगा, लगातार इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जो कि आपको जो भी टॉपिक आएगा आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, वो टॉपिक को हम यानी कि सॉल्व करके हम डालते हैं। और आ-, आप यह समझ लीजिएगा कि हम सभी कमेंट को पढ़ते हैं, एक एक कमेंट को अंत में वीडियो को जब हम कभी-कभी जब फ्री टाइम में बैठे रहते हैं तो सारे कमेंट को पढ़ते हैं और उसी कमेंट सबसे देख करके हम क्या अगला अपना टॉपिक तय करते हैं कि अब अगला टॉपिक हमको क्या बनाना है। धन्यवाद।